अस्सलाम वालेकुम जी। आज हम इंग्लिश कोड 503 के important questions discuss करने वाले हैं। तो ये जितने भी important questions मैंने हाईलाइट किए हैं, ये कुछ जो क्विज़ आते हैं उनमें थे, कुछ जो प्रीवियस पेपर्स में आए हैं, प्रीवियस एग्जाम्स में आए हैं, कुछ वो हैं। तो ये फर्स्ट चैप्टर जो फर्स्ट टेन चैप्टर्स हैं, टेन लेसन्स हैं, उनके हैं। तो उम्मीद करते हैं कि ये आप लोगों के लिए एग्ज़ाम्स में बहुत हेल्पफुल होंगे। इनमें से कुछ एमसीक्यूज़ हैं और कुछ जो शॉर्ट क्वेश्चंस आते हैं डेफिनेशंस के साथ या कुछ दो तीन बुलेट्स के साथ जो आते हैं वो हैं सारे। तो चलें स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक करें, कमेंट ज़रूर किया करें, ताकि आप लोगों के जो आ, कोई भी इश्यूज़ हों या कुछ भी ऐसा हो कि कुछ कोई गलती हो की हो, कुछ गलत एक्सप्लेनेशन या कोई पॉइंट रह गया हो, तो फिर हमें वो पता चल जाए। तो चलें स्टार्ट करते हैं इंग्लिश लेसन 503 का। फर्स्ट चैप्टर है जनाब, फर्स्ट लेसन है इंट्रोडक्शन टू इंग्लिश लैंग्वेज। तो चलें स्टार्ट करते हैं। पहले ELT की डेफिनेशन तो आप सब लोग जानते हैं, ठीक है। तो मैं सिर्फ उन्हीं पॉइंट्स को पढ़ूंगा जो कि हाईलाइटेड हैं। तो सबसे पहले ये एक पॉइंट है जिसमें अप्रोच, मेथड और टेक्निक की डेफिनेशन है कि अप्रोच क्या होती है। ये आपको एमसीक्यूज़ में आ सकता है, शॉर्ट में भी आ सकता है कि अप्रोच क्या होती है, कि हमारे जो बिलीफ्स होते हैं किसी लैंग्वेज के बारे में, उसको असम्पशंस या कोई भी हमारी जो सोच होती है किसी लैंग्वेज के बारे में, उसको अप्रोच कहते हैं। फिर मेथड्स होते हैं जो हम प्रैक्टिकल जो हम मेथड यूज़ करते हैं किसी चीज़ को, किसी स्किल को, किसी चीज़ को पढ़ाने के लिए या लर्न करने के लिए, उसको मेथड कहते हैं। और टेक्निक कहते हैं कि प्रोसीजर्स को, क्या आपने कौन सा प्रोसीजर क्या अडॉप्ट किए हैं सारे। तो ये था। उसके बाद जनाब आगे आता है जो ये classify the method of teaching second language into three groups. ये जो कुमारा विडिवाल इसका है कि ये इसने लैंग्वेज को कितने ग्रुप्स में डिवाइड किया, ये एक एमसीक्यूज बनता है। उसके बाद फिर ये आ जाता है कि लैंग्वेज सेंटर्ड क्या होती है और लर्नर सेंटर्ड क्या होती है और लर्निंग सेंटर्ड क्या होती है। तो ये आपके लिए एमसीक्यूज आ सकते हैं। फिर इंपॉर्टेंट मेथड्स आ सकते हैं लैंग्वेज टीचिंग में। तो ये सारे मेथड्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं। ये एक एक पॉइंट ये जो हाईलाइटेड हैं और ये वाले जो इंपॉर्टेंट मेथड्स हैं ये बहुत बार आ चुके हैं। इनमें से एक दो तो लाजमी एमसीक्यूज़ की सूरत में या फिर शॉर्ट क्वेश्चन की सूरत में आता है। पहले जीटीएम है, ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड, जिसमें हम मोस्टली हम क्या करते हैं, टारगेट लैंग्वेज के हम रूल्स और रेगुलेशन सीखते हैं, ट्रांसलेशन सीखते हैं, ठीक है। उसके बाद स्ट्रक्चरल अप्रोच है, language is a complex structure of grammatical rules which are to be learn one by one. हम स्ट्रक्चर पहले सीखते हैं। डायरेक्ट मेथड है क्या है कि हम delivered completely in the target language की, जिसमें जो टारगेट लैंग्वेज होती है उसी को फोकस किया जाता है। ऑडियो लिंगुअल मेथड क्या होता है कि आप जो जो भी लैंग्वेज है आप उसकी ऑडियोज़ को सुनते हैं, फिर उसी तरह को आप रिपीट करते हैं। फिर टोटल फिजिकल रिस्पॉन्स होता है कि आपको फिज़िकली किसी एक्टिविटी में इन्वॉल्व किया जाता है। Communicative language teaching C L T, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या करते हैं कि आपको वाया कम्युनिकेशन आपको सिखाया जाता है, टास्क बेस्ड लर्निंग होती है, आपको डिफरेंट किस्म के टास्क दिए जाते हैं। नेचुरल अप्रोच होती है कि आप जो होते हैं, जो लैंग्वेज आपने सीखनी है आप उस तरह की कुछ ढूंढते हैं, कुछ सोसाइटीज़ को ढूंढते हैं जिनको आप ज्वाइन करते हैं, और finding the similarities between learning the first and second language, फिर आप फर्स्ट लैंग्वेज सेकंड लैंग्वेज की आप वो सिमिलैरिटीज़ को ढूंढते हैं। तो आगे चलते हैं, principles for designing a test. कौन से ऐसे प्रिंसिपल हैं इंपॉर्टेंट, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो किसी भी टेस्ट को डिज़ाइन करने के लिए एक टीचर को अपने जहन में रखना चाहिए। सबसे पहले ये है कि वो प्रैक्टिकलिटी उसकी हो, मतलब कि ऐसा हो कि जिसके ऊपर आप कोई काम कर सकें, प्रैक्टिकल हो सके। रिलायबिलिटी हो कि आपकी वो जो रिलायबल हो, आपको आउटपुट देने वाला हो, आपके जो जिस चीज़ से रिलेटेड आप बना रहे हैं आपको उसी चीज़ से रिलेटेड हो। उसके बाद वैलिडिटी उसकी जो है, what is suppose to be measure, कि आप उसमें जो जांचना चाह रहे हैं जिस चीज़ का टेस्ट है उसके बारे में ही हो, ठीक है। तो ये थ्री प्रिंसिपल्स हैं, इनको भी ध्यान में रखिएगा, ये एम सी क्यूज़ में आ चुके हैं, वो शॉर्ट क्वेश्चंस की सूरत में आ चुके हैं। उसके बाद आगे चलते हैं जनाब, सॉरी आप लोगों को थोड़ा वीडियो लेंथी हो सकती है, लेकिन ये है कि सारे पॉइंट्स हाईलाइट किए गए हैं। सबसे पहले चॉम्स्की के बारे में, चॉम्स्की की डेफिनेशन लैंग्वेज की, कि चॉम्स्की के बारे में, चॉम्स्की के मुताबिक लैंग्वेज क्या है। I will consider language to be set finite or infinite of sentences, each finite in length and constructed out of a finite set of elements. ठीक है, मतलब चॉम्स्की ने ये कहा था कि जो लैंग्वेज है ये क्या है, ये लिमिटेड रूल्स हैं हमारे पास, ठीक है, जिसकी वजह से हम अनलिमिटेड सेंटेंसेस बनाते हैं। तो ये जहन में रखिएगा। उसके बाद फंक्शन ऑफ लैंग्वेज, एक फंक्शन तो ज़रूर आता है कि लैंग्वेज के कौन कौन से फंक्शंस हैं, एक फंक्शन तो आपको ज़रूर आएगा। तो आपने ये सारे इसके सिक्स फंक्शंस हैं लैंग्वेज के, तो उसमें रेफरेंशियल फंक्शन है कि हम किसी चीज़ के बारे में डिस्क्राइब कर सकते हैं, इमोटिव फंक्शन है, हम अपने एक्सप्रेशंस अपने इमोशंस को एक्सप्लेन करते हैं, कनोटेटिव फंक्शन है कि हम किसी चीज़ के बारे में we like to order people around, मतलब हम किसी चीज़ को आ, किसी बंदे को ऑर्डर देना पसंद करते हैं, हम अपने आप को सुपीरियर समझते हैं। पोइटिक फंक्शन है कि आप एज ए पोइट आप उसमें पोइट्री करते हैं, लैंग्वेज को एज अ पोइटिक फंक्शन उसको यूज़ करें। फैटिक फंक्शन है जस्ट लाइक स्मॉल टॉक या गपशप लगाने के लिए, तो फैटिक फंक्शन जो है ये अमूमन आ चुका है, तो ये भी जहन में रखिएगा। फिर अदर लैंग्वेज, ये ये आपके लिए ये जो तीन पॉइंट्स हैं ये आपको ज़रूर उसमें आए हैं एम सी क्यूज़ में कि लैंग्वेज एज अ पावर, ठीक है, तो language as a mean of control, ठीक है, what is language and identity, language as performative, ठीक है, तो ये भी याद रखें कि फीचर्स ऑफ ह्यूमन लैंग्वेज बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक। अब इसके जितनी भी हेडिंग्स हैं इनमें से ज़रूर कोई ना कोई आता है।
तो इसमें है क्या, रिफ्लेक्सिबिलिटी है कि आप रिफ्लेक्स कर सकते हैं, ठीक है, कि मैं मतलब मैंने जो लैंग्वेज यूज़ की है, मुझे I wish I could do like that, तो इस तरह जो कि एनिमल नहीं कर सकते, ये ह्यूमन लैंग्वेज की क्वालिटीज़ है। डिस्प्लेसमेंट, हम एक जगह से हम फासले की बात कर सकते हैं, मीन कि हम एक, आप यहाँ बैठे हैं तो we can talk about the other location, हम किसी दूसरी जगह की बात कर सकते हैं, हम किसी दूसरी प्लेस की बात कर सकते हैं, हम किसी दूसरे टाइम को रेफ़र कर सकते हैं। आर्बिट्रेरीनेस का मतलब है कि there isn't any relation between words and objects, कि मतलब कोई ऐसा नहीं है कि किसी चीज़ के लिए दुनिया में एक ही लफ्ज़ नहीं है, किसी भी एक चीज़ के लिए दुनिया में बहुत सारे लफ्ज़ हो सकते हैं। फॉर एग्जांपल एक अगर हम गाड़ी को लेते हैं तो Urdu में गाड़ी है, इंग्लिश में कार है और अरबिक में उसको सैयारा कहा जाता है, तो मतलब बहुत सारे वर्ड्स यूज़ हो सकते हैं। प्रोडक्टिविटी है कि ह्यूमन लैंग्वेज कभी भी एंड नहीं होने वाली, मतलब ऐसा नहीं है कि ये बस अब फुल हो गया, अब इसमें और वर्ड नहीं आ सकते, डे बाय डे इसमें नए वर्ड्स प्रोड्यूस हो रहे हैं। उसके बाद कल्चरल ट्रांसमिशन है कि ये इसकी डेफिनेशन आई हुई थी, शॉर्ट क्वेश्चन में आया हुआ था कि एक्चुअली कल्चरल ट्रांसमिशन है क्या, कि एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में जो लैंग्वेज आती है। डुअलिटी आती है जी, डुअलिटी है क्या कि हमारी जो ह्यूमन लैंग्वेज की साउंड्स हैं वो इंडिविजुअल साउंड्स भी हैं, जब हम उनको कंबाइन करते हैं तो उन साउंड्स की वजह से हम वर्ड्स भी बना लेते हैं, तो इसमें डुअलिटी है, इंडिविजुअल भी साउंड्स की अपना एक लेवल है और उसके बाद फिर उनका कॉम्बिनेशन का एक लेवल है। उसके बाद जनाब स्टडी ऑफ लैंग्वेज, ठीक है, linguistics, the study of language and the way languages work is called linguistics, ठीक है। अब ये लिंग्विस्टिक्स के डिफरेंट एस्पेक्ट्स हैं, डिफरेंट इसकी फील्ड्स हैं, इसके बारे में भी आपको श्योर है कि कुछ ना कुछ तो ज़रूर आएगा, और वैसे भी आप समझ लेंगे तो आने वाले लेसन्स आपके लिए आसान हो जाएंगे। सबसे पहले स्टडी ऑफ साउंड्स है, इसमें दो आती हैं, एक फोनेटिक्स है, एक फोनोलॉजी है। फोनेटिक्स आप स्पीच साउंड्स प्रोडक्शन, ट्रांसमिशन और परसेप्शन, मतलब साउंड्स कैसे प्रोड्यूस करते हैं। फोनोलॉजी है कि वो साउंड सिस्टम उनको अरेंज करके वर्ड्स कैसे हम बनाते हैं, ठीक है। तो आगे जनाब फॉर्मेशन ऑफ वर्ड्स, वर्ड्स कैसे बनते हैं, उसमें फिर बाउंड मॉर्फीम और ग्रामेटिकल ग्रामेटिकल फंक्शंस आ जाते हैं कि किस तरह से वर्ड्स डिफरेंट ग्रामेटिकल फंक्शंस कैसे करते हैं। फिर जब वर्ड्स बन गए, पहले साउंड्स की वजह से साउंड्स को हमने अरेंज किया, वर्ड्स बन गए, वर्ड्स को फिर हमने अरेंज किया उनके डिफरेंट ग्रामेटिकल फंक्शंस के साथ। अब वर्ड्स को अरेंज करके हमने सेंटेंस बनाना है, तो उसमें फिर सिंटैक्स आ जाता है। सिंटैक्स क्या है, study of how words combine to form sentences आ जाता है जनाब। उसके बाद फिर आ जाता है सीमेंटिक्स। सीमेंटिक्स आपके जो लिटरल मीनिंग है, जो वर्ड्स के मतलब कोई वर्ड है उसका मतलब जो हमारे जहन में आता है, जो सामने है। और प्रैग्मेटिक्स क्या है कि जो हिडन मीनिंग्स है। फॉर एग्जांपल कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जिनके मीनिंग्स, वर्ड्स कुछ होते हैं लेकिन आपके एक्सप्रेशंस, कॉन्टेक्स्ट, जो ये सारी चीज़ें ना हिडन मीनिंग्स कहते हैं, ठीक है। इसमें लिखा भी हुआ है semantics is the study of literal और कन्वेंशनल मीनिंग, ठीक है। और pragmatics is the study of the meaning of the language in use. जब आपकी लैंग्वेज आपके यूज़ में आ जाती है तो उसका क्या मतलब बन रहा है, ठीक है। तो आगे जनाब study of language and society है, social linguistics is the study of language and social factors, ठीक है। उसके बाद फिर लैंग्वेज एंड मेंटल प्रोसेसेस में साइको लिंग्विस्टिक्स डेफिनेशन आई हुई है दो तीन बार, ठीक है। Psycholinguistics is the study of the mental processes underlying the planning, production, perception and comprehension of speech. हमारे जहन में ऐसा क्या चलता है, हम कैसे प्लान करते हैं, कैसे लैंग्वेज प्रोड्यूस करते हैं, फिर उस लैंग्वेज को जो हम प्रोड्यूस करते हैं हम उसको कैसे सुन के उसको कंप्रीहेंड कैसे करते हैं, ठीक है। ये सारी है। Neuro linguistics is the study of how brain functions in language production. अब न्यूरो लिंग्विस्टिक्स क्या है कि हमारा दिमाग कैसे काम करता है। हिस्टोरिकल लिंग्विस्टिक्स में ये है कि development of language and languages over time, किस तरह से एक language over the period of time किस तरह से एक लैंग्वेज डेवलप हुई। अप्लाइड लिंग्विस्टिक्स, हम लैंग्वेज की जो एप्लीकेशंस हैं, लैंग्वेज कैसे कैसे यूज़ हो रही है, क्या क्या चीज़ें चल रही हैं, लिंग्विस्टिक्स की जो इम्प्लीकेशंस हैं, एप्लीकेशंस हम उनको देखते हैं। For example national national language policies, translation, language in politics, advertising, classrooms, इन सारी चीज़ों को स्टडी करते हैं। उसके बाद जनाब आ जाता है पॉसिबल रिलेशंस। ये रिलेशनशिप बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको जहन में रखिएगा कि रिलेशन एक्चुअली लैंग्वेज और सोसाइटी के दरमियान रिलेशन के लिए ना एक डिफरेंट किस्म के लोगों की वजह से एक चल रही थी, एक बहस चल रही थी। कुछ लोग ये समझते थे कि सोसाइटी की वजह से आपकी लैंग्वेज बनती है, कुछ लोग ये समझते हैं कि नहीं नहीं ये लैंग्वेज होती है जो सोसाइटी बनाती है। तो फिर इसके लिए पॉसिबल रिलेशंस तीन निकले। सबसे पहले है कि जो सोशल स्ट्रक्चर है वो लैंग्वेज को इन्फ्लुएंस करती है। दूसरे ने कहा कि नहीं, जो लैंग्वेज का स्ट्रक्चर है वो सोसाइटी को इन्फ्लुएंस करता है। और जो थर्ड वाला बना वो ये था कि ये इन्फ्लुएंशियल बाई डायरेक्शन है, ये दोनों है। कुछ लैंग्वेज सोसाइटी को इन्फ्लुएंस करती है, कुछ सोसाइटी जो है वो लैंग्वेज को इन्फ्लुएंस, मतलब दोनों आपस में एक दूसरे को इन्फ्लुएंस करती है। तो ये ये तीन पॉसिबल रिलेशन ज़रूर जहन में रखिएगा। ये linguistic डिटर्मिनिज्म है कि different languages impose different conceptions of reality, और linguistic relativity, linguistic differences between cultures are associate with cultural differencing in thinking. अब linguistic रिलेटिविटी क्या है कि जो लैंग्वेज डिफरेंसेस हैं ये कल्चर्स के साथ एसोसिएटेड हैं, because different cultures different चीज़ों के बारे में डिफरेंट सोच रखते हैं, तो इस वजह से ये लैंग्वेज जो रिलेटिविटी है उसमें आती है। linguistic डिटर्मिनिज्म के बारे में यह है कि different language impose different conceptions of reality, और ज़ाहिर है हर लैंग्वेज रियलिटी के बारे में कुछ अपने ही कल्चर, अपने ही पॉइंट ऑफ व्यू से सोचती है। तो आगे चलते हैं जनाब, linguistic डाइवर्सिटी कहते हैं जो different variations of human language, ठीक है, और ये होना चाहिए, ठीक है। आगे इसके बारे में बताते हैं कि क्यों linguistic डाइवर्सिटी क्यों होनी चाहिए। फॉर एग्जांपल अगर एक मुल्क में इंग्लिश बोली जा रही है, Urdu, पंजाबी, अरबिक, ठीक है, और टर्किश बोली जा रही है, तो ये क्यों है? Because it is necessary, ये दुनिया के लिए ज़रूरी है। इससे क्या होता है कि आप की आइडेंटिटी रहती है किसी सोसाइटी की, किसी कल्चर की, अब पूरे पाकिस्तान में एक ही ज़ुबान सब लोग बोली जाए तो हमें कैसे पता चलेगा कि कौन किस जगह से आया है। तो ये एक आइडेंटिटी के तौर पर ये होनी चाहिए। और ये एम सी क्यूज़ में बहुत दफ़ा आया है कि लिविंग लैंग्वेजेस कितनी हैं, ठीक है। तो ये six thousand to seven thousand इस वक्त जो exact number of known living languages हैं वो ये हैं। आगे है reasons to maintain linguistic diversity, ये रीजंस आपको लाजमी पता होनी चाहिए। Languages express identity are repositories of history, इस लैंग्वेज की वजह से आपकी हिस्ट्री स्टोर रहती है। अगर दुनिया में अरबिक कोई बोलेगा ही नहीं तो आपको अरबिक की हिस्ट्री कैसे पता चलेगी? तो अरबिक बोलने वाले होंगे तो वो अपनी हिस्ट्री को स्टोर करते जाएंगे। Language contribute to the sum of human knowledge, फिर ये इंसानी इल्म के लिए भी बहुत अच्छा है। इंटरेस्टिंग इन देमसेल्व्स, और लैंग्वेजेस खुद भी मतलब बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होता है। इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी, इससे हमारी डिफरेंट माशरों की एक पहचान रहती है। तो आगे जनाब ये है history of English language. The branch of linguistics which studies language change is called historical linguistics, ठीक है। लेक्सिकल चेंज मतलब लैंग्वेज चेंज किस तरह से आता है कि ये आपने ये देखना है कि कौन से चेंजेस आएंगे। ये जितने भी चेंजेस फोर किस्म के फोर टाइप्स के चेंजेस हैं, तो इनको ज़रूर जहन में रखिएगा। सबसे पहले लेक्सिकल चेंज है। लेक्सिकल चेंज में क्या है कि वर्ड्स होते हैं ना, वर्ड्स कुछ ऑब्सलीट हो जाते हैं, कुछ नए आ जाते हैं, ओल्ड फैशन हो जाते हैं, आहिस्ता आहिस्ता फिर ख़त्म होते होते वो ख़त्म हो जाते हैं। इस तरह से लेक्सिकल चेंज आता है लैंग्वेज में। मॉर्फोलॉजिकल चेंज भी कुछ इसी तरह से है कि this is often connected to the syntactic change and the most important type of morphological change is analogy, which basically means that a word assumes a new form based on the pattern of the majority. For example, the past and the past participle forms of help used to be holp and holpen. मतलब आप किसी वर्ड्स को इतना रूटीन रूटीन में चेंज वो यूज़ होता है कि जो उसकी एक्चुअल चीज़ है वो वैसे ख़त्म हो जाती है। जैसे उसने हेल्प की एग्जांपल दी कि हेल्प कभी हॉल्प और हॉल्पन होते थे इसकी सेकंड और थर्ड फॉर्म, लेकिन हेल्प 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 इतना यूज़ हुआ कि अब हेल्प्ड ही हो गया। सिंटैक्टिक चेंज, ग्रामेटिकल चेंज, जिस तरह से आजकल भी आप देखते हैं कि अक्सर आप लैंग्वेज में देखें तो विल पहले कभी हम सुना करते थे कि जनाब आई जो आई वी के साथ हमेशा शैल यूज़ करते हैं, बट अब इतना वो will use होना शुरू हुआ है कि अब हर जगह पे will he लग जाता है। फोनोलॉजिकल चेंज मतलब साउंड्स का कुछ चेंजेस आ जाती हैं, सिंगल साउंड्स, वर्ड्स और set of words. Phonological change by comparing English at different points in times, ठीक है। इसमें मतलब आपकी जो एक वर्ड्स हैं जिसको हम कहते हैं गलत उलाम, मतलब एक वर्ड ऐसा था जिसको बोलते के बोलते कि फिर वो वही वही इसकी प्रोनाउंसिएशन पक्की हो जाती है, ठीक है। और उसके बाद ये पीरियड्स थोड़े से जहन में रखिएगा, कभी कभार आ सकता है इनमें से।
ठीक है, पार्ट्स ऑफ स्पीच हैं, ये भी आप लोगों को ऑलमोस्ट सबको पता ही है कि इनका क्या क्या चक्कर चलता है। ये कुछ important factors, English has become a global language in the last fifty years, ये एम सी क्यूज़ में था तो इसलिए मैंने इसको हाईलाइट कर दिया। आगे major factors behind the spread of English, English इतनी स्प्रेड क्यों हुई, ये मेजर फैक्टर्स आप जहन में रखिएगा कि ये कौन-कौन से मेजर फैक्टर्स हैं, तो इनको भी एक बार ज़रूर पढ़िएगा कि सबसे पहले क्या था, पावर ऑफ ब्रिटिश एम्पायर थी, कॉलोनियलिज्म की वजह से, industrial revolution take place in England for the first time, the rise of America as a world power, prestigious status of English in various nations. तो ये थे। और ये कॉलोनियलिज्म से रिलेटेड एक आध क्वेश्चन आया हुआ था। ये जनाब कैरेबियन में, अफ्रीका में क्या है कि now English and Spanish are the official languages Caribbean में। ऑस्ट्रेलिया में को किसने डिस्कवर किया था? Discovered by Captain James Cook in 1770। उसके बाद साउथ अफ्रीका का ये क्वेश्चन बार बार रिपीट हुआ हुआ था कि कितनी उनकी लैंग्वेजेस जो हैं वो ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं, तो वो कौन सी हैं? अलेवन ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं, ठीक है। और African speakers use English as an second language, ठीक है। और बाकी जनाब इसमें से कुछ industrial revolution, British Britain was the leader of the industrial revolutions, ठीक है। और मज़ीद आपको बताते चलें, ये इंडिया और पाकिस्तान में से कुछ ख़ास मुझे मिला नहीं है तो, लेकिन फिर भी आप देख लीजिएगा अगर आपको कोई नज़र आए तो। आगे जी English as an international language, सबसे पहले तो आपको इंटरनेशनल लैंग्वेज का पता होना चाहिए कि इंटरनेशनल लैंग्वेज है क्या। कि an international language is the one spoken by a large number of native speakers of other languages to serve for wider communication, ठीक है। इंटरनेशनल लैंग्वेज जो लार्ज नंबर ऑफ जिसके नेटिव स्पीकर्स हों अदर लैंग्वेजेस के, जो है of other languages to serve for wider communication, तो ये आपको पता होना चाहिए। फिर ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि इंटरनेशनल लैंग्वेज की करेक्टरिस्टिक्स क्या हैं, ठीक है। तो ये इसमें से एम सी क्यूज़ काफ़ी सारे बने हुए थे। It is spoken by lot of people of different national different nationalities के लोग इसको यूज़ करें, ठीक है। Speakers of international don't need to assume the culture of the said language. अगर हम इंग्लिश बोलते हैं तो इट डजेंट मीन कि हमें इंग्लिश कल्चर को ही अडॉप्ट करना है, ठीक है। Ownership of an international language is denationalise. अगर मैं ये कहूँ कि इंग्लिश मेरी मतलब लैंग्वेज है तो फिर मुझे डेफिनेटली अपनी नेशनैलिटी नहीं, फिर मुझे उसको मतलब उसकी नेशनैलिटी को भी अडॉप्ट करना पड़ेगा। Goal of its education is enable learners, इसका मतलब क्या है, इंटरनेशनल लैंग्वेज का गोल क्या होता है, लोगों को इस काबिल बनाना कि वो कम्युनिकेट कर सकें। Language is spread not only by its people migrating to other areas but by people of, ज़रूरी नहीं है कि हम यहाँ से इंग्लैंड जाएँ तो ही हम लैंग्वेज सीखें, वहाँ के लोग यहाँ आकर भी हमें लैंग्वेज सिखा सकते हैं, तो डिफरेंट तरह की माइग्रेशन इसमें हो सकती है।
और special role of English have been recognized by almost every country either by making it their official language or requiring. और आगे जनाब ये कचरूज थ्री सेंट्रिक कंसेंट्रिक मॉडल बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, कंफर्म क्वेश्चन इसमें से आता है। सबसे पहले इनर सर्कल में कितने मिलियन यूज़र्स हैं, आउटर सर्कल्स, फिर एक्सपेंडिंग सर्कल। इनर सर्कल्स में ऑलमोस्ट सारे ही जो मतलब native English native language users हैं, ठीक है। आउटर सर्कल में फिर क्या आ जाता है, English as second language user आ जाते हैं। फिर एक्सपेंडिंग सर्कल्स में क्या आ जाते हैं जनाब के मिलियंस ऑफ यूज़र्स, ठीक है, बहुत सारे यूज़र्स। तो ये आप इनके सर्कल्स की रेंज भी याद रखिएगा और ये वैसे भी शॉर्ट क्वेश्चन में भी आ सकते हैं। फिर नेटिव और नॉन नेटिव में फ़र्क क्या होता है कि नेटिव स्पीकर्स कौन से हैं और नॉन नेटिव कौन से होते हैं। A native speaker is a person who speaks a particular language since he or she was baby rather than baby rather than having learned it as a child adult. मतलब एक ऐसा बंदा, एक ऐसा बच्चा, कोई भी ऐसा स्पीकर जिसने बचपन से ही कोई लैंग्वेज सीखी, मतलब खुद से सीखी, मुआशरे में रहते हुए, कहीं स्पेशल जाके क्लासेस के साथ नहीं सीखी। जो नॉन नेटिव स्पीकर्स होते हैं वो क्या करते हैं कि जो is a person who has another native language other than the language being used. मतलब जो नॉन नेटिव होते हैं उसकी मदर टंग कोई और होती है लेकिन वो कोई और लैंग्वेज यूज़ कर रहा होता है। तो ये भी आपको नेटिव और नॉन नेटिव की पता होना चाहिए। और फिर जनाब आपके लिए ये इनमें से कुछ बहुत ऐसा मुझे मिला तो नहीं है, लेकिन फिर भी कोशिश मैंने बहुत की कि इनमें से कुछ मिल जाए, लेकिन मुझे कोई ऐसा कोई एम सी क्यूज़, कोई ऐसा शॉर्ट क्वेश्चन नज़र नहीं आया। ऑलमोस्ट जनाब English in Pakistan almost 72 languages are spoken in Pakistan. तो ये सारी परसेंटेज एक दो जगह पे लिखी हुई है, तो ये आप अपने जहन में रखिएगा। English in English language policy has remained an ignored area in the political history of the country, ये एम सी क्यूज़ में था। तो ये पाकिस्तान की आगे एजुकेशन पॉलिसी के बारे में है, ये काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन इसमें थे कि फ़र्स्ट एजुकेशन पॉलिसी पाकिस्तान की क्या बनी, किसने क्या कही, 1969 में क्या बना, 1970s में जो एजुकेशन थी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 में क्या थी। तो ये एजुकेशन पॉलिसीज़ पाकिस्तान की थी, इनको भी ज़रूर देखिएगा। 1973 वाला थोड़ा ज़्यादा आया हुआ था। लैंग्वेज प्लानिंग क्या होती है कि लैंग्वेज प्लानिंग आपने ये देखना है कि planning is the systematic manipulation of language in pursuance of certain use state or society driven goals. मतलब आपने लैंग्वेज को प्लान क्या करना है, सिस्टम आपने सिस्टमेटिक मैनिपुलेट करना है लैंग्वेज को किसी सोसाइटी में किसी गोल के साथ, ठीक है। तो आगे जनाब स्टेटस प्लानिंग और ये एक्विजिशन प्लानिंग का क्वेश्चन एक आया हुआ था कि लैंग्वेज शिफ्ट होती क्या है। लैंग्वेज शिफ्ट क्या होती है कि जब आप एक लैंग्वेज से दूसरी लैंग्वेज में चलते हैं, एक लो पावर से लेस पावर से मोर पावरफुल लैंग्वेज की तरफ चलते हैं।
सिचुएशन इन पाकिस्तान के बारे में आया था कि पाकिस्तान कैसी स्टेट है, मल्टीलिंगुअल स्टेट है विद मैनी एथनिक ग्रुप्स हैं, ठीक है। Language became a symbol of identity when different ethnic groups competed for power and resources in Pakistan, ठीक है जी। Pakistan English is seen as the carrier of western liberal values. ये सवाल था कि जो पाकिस्तान नेशनलिस्ट थे उनका इंग्लिश के बारे में क्या व्यू है पाकिस्तान में, तो उसका आंसर ये था कि English is seen as a carrier of western liberal values and Urdu as an Islamic and Pakistani nationalist communities. उसके बाद आ जाएं जनाब status of English in Pakistan. Varied linguistic fabric, English has remained an important, dominant and most prestigious language. It is primary condition for obtaining better jobs in Pakistan. ये इंग्लिश के बारे में था कि पाकिस्तान में इंग्लिश का क्या स्टेटस है, तो उसका ये आ रहा था कि जनाब इंग्लिश का स्टेटस ये है कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, डोमिनेंट है और बहुत सारी ऐसी civil bureaucracy, militant, military, business, law, media, बहुत सारी ऐसी इश्यूज़ हैं जहाँ पे हमें जॉब लेने के लिए हमें इंग्लिश को एज ए हमारी एक फ़र्स्ट रिक्वायरमेंट बन चुका है। लैंग्वेज फॉर डेवलपमेंट आया हुआ था कि language English is considered an important source of gaining modernization, ठीक है। फिर जनाब था कि Pakistan does not have a uniform education, education system के बारे में था कि पाकिस्तान में कितनी यूनिवर्सिटीज़ हैं और किस तरह का पाकिस्तान का निज़ाम है, किस तरह के पाकिस्तान में जो डिवीज़न है Urdu है और इंग्लिश मीडियम की डिवीज़न है, फिर फर्दर डिवीज़न रूरल और अर्बन है। आगे division of schools in Pakistan, ये एक एम सी क्यूज़ आया हुआ था कि कितनी कैटेगरीज हैं, ठीक है, और एक साल ये शॉर्ट क्वेश्चन भी आया था कि कौन कौन सी हैं, ठीक है। तो ये आप देख लें कि फाइव कैटेगरीज हैं। सबसे पहले एलीट प्राइवेट स्कूल्स हैं जो जिसको हम बीकन हाउस टाइप स्कूल्स हम कह सकते हैं। फिर schools run by armed forces जो कैडेट स्कूल्स हैं, ठीक है, जो गैरिजन्स के स्कूल्स हैं। उसके बाद स्टेट स्कूल्स आ जाते हैं जो सरकारी स्कूल्स हैं उनकी बात की जा रही है। नॉन एलीट इंग्लिश मीडियम जो मतलब नॉर्मली हमारी सोसाइटी में जो थोड़े मिडिल क्लास लोग जो इंग्लिश मीडियम स्कूल्स को ज्वाइन करते हैं, अपने बच्चों को ज्वाइन कराते हैं, उसके बाद फिर मदरसा आ जाते हैं। तो ये क्वेश्चन आया हुआ था, इसको भी ध्यान में रखिएगा। साइकोलॉजी ऑफ लैंग्वेज, सबसे पहले साइकोलिंग्विस्टिक्स है क्या, relationship between human mind and language को जो एक्सप्लोर करती है। फिर ऑब्जेक्टिव्स ऑफ साइकोलिंग्विस्टिक्स क्या है, language process and examines language as a product of human mind है। Major areas of major area कौन कौन से हैं जनाब, लैंग्वेज प्रोसेसिंग है, लैंग्वेज स्टोरेज एंड एक्सेस है कि हम अपने जहन में याददाश्त को कैसे रखते हैं और फिर कभी उन याददाश्त में से कुछ चीज़ याद करनी हो तो ब्रेन कैसे वहाँ तक पहुँचता है। कंप्रीहेंशन थ्योरी है कि हम चीज़ों को समझते कैसे हैं। लैंग्वेज एंड ब्रेन है कि लैंग्वेज और ब्रेन मतलब काम कैसे करते हैं, ठीक है, आपस में क्या रिलेशन है। इन एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस कुछ जब आप एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस आपके लिए आते हैं, कुछ हालात नॉर्मल ना हो तो फिर उस सूरत में आपका ब्रेन और लैंग्वेज किस तरह से इफ़ेक्ट होते हैं। और फिर फर्स्ट लैंग्वेज एक्विजिशन के हम जब बच्चे, जब कोई इंसान दुनिया में आता है तो वो किस तरह से लैंग्वेज को अपनी सोसाइटी से सीखता है। फिर जनाब language it refers to the process involvement creating and expression meaning through language speech और या लैंग्वेज प्रोडक्शन के हम मतलब किस तरह से क्रिएट करते हैं एक्सप्रेशंस को थ्रू लैंग्वेज। आगे इसमें से जनाब ये एक आया हुआ था सेल्फ मॉनिटरिंग, ठीक है, एक सेल्फ मॉनिटरिंग है और सेल्फ रिपेयरिंग है। सेल्फ मॉनिटरिंग क्या है कि जब हम बोल रहे होते हैं स्पीच प्रोडक्शन के हम बोल रहे होते हैं तो we often interrupt ourselves during a conversation and some do some self correction. हम खुद से कुछ इंटरप्शन अपने बोलते बोलते रुक जाते हैं तो फिर हम अपनी दोबारा दोबारा से अपनी लैंग्वेज को सही करते हैं। सेल्फ रिपेयरिंग क्या होता है, आप इंटरप्शन होती है फिर आप अपने एक्सप्रेशंस में कुछ एडिशन करते हैं, ठीक है, मतलब फिर आप रिपेयर करते हैं, तो ये सेल्फ रिपेयरिंग है। उसके बाद जनाब आ जाता है कि वर्ड क्या है, a word's meaning can only be accessed after it has been recognized, ठीक है। तो ये कुछ एंट्रीज़ हैं द स्टडीज़ रिगार्डिंग दिस के मतलब हम जो हमारे जहन में जो जितना भी ये वर्ड्स स्टोरेज होता है तो इसकी एंट्रीज़ हमारे जहन में कैसे बनती हैं। सबसे पहले लेक्सिकल एंट्रीज़ होती हैं कि हमें इंफॉर्मेशन मिलती है, ठीक है, about lexical items, lexical storage, how lexical items are stored in relation to each others, और लेक्सिकल एक्सेस क्या है कि किस तरह से, पहले ये है कि हमारे जहन में जो इन्फॉर्मेशन है वो है क्या इन्फॉर्मेशन, फिर जो इन्फॉर्मेशन स्टोर है वो किस रिलेशन के साथ हमने स्टोर की है। फॉर एग्जांपल अगर मैं मतलब किसी हैंडआउट्स की बात करूँगा, ठीक है, या किसी इंसान की बात करूँगा तो वो इंसान किसी वाक़यात के साथ, किसी ना किसी रिलेशन के साथ मेरे जहन में उसका एक स्केच बनेगा। फिर जब मैंने उस इंसान के बारे में किसी इंफॉर्मेशन को दोबारा से एक्सेस करना है तो मैं वो कैसे उसको रिट्रीव करूँगा। आगे जनाब आ जाता है कि वोकेबलरी स्टोर और लेक्सिकॉन के बारे में है कि कंटेंट वर्ड्स कौन से होते हैं जिनके मीनिंग्स डिक्शनरी से हमें मिल जाते हैं, ठीक है, noun, verbs, adjectives, adverbs carry dictionary meanings. Function words कौन से होते हैं जिनके वर्ड्स नहीं होते but they are important to create meanings, ठीक है, जो हमारे वर्ड्स को दूसरे जो मीनिंग्स को सिंटैक्टिक स्ट्रक्चर्स के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। तो ये फंक्शन वर्ड और जो कंटेंट वर्ड्स हैं इनकी डेफिनेशन को जहन में रखिएगा, ठीक है, कि ये कौन से होते हैं। आगे जनाब मीनिंग क्या है कि one word may have several linked senses, ये एमसीक्यू में आया हुआ था। और उसके बाद है जनाब फ्रीक्वेंसी क्या होती है कि frequent use of certain words, collocation, collocation important one कि कलोकेशन होती क्या है, कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं कि वो एक दूसरे के साथ उनका बहुत रिलेशन होता है और मोस्टली वो एक साथ ही आते हैं, कलम, किताब, ब्रेड बटर, ठीक है।
ब्रेड और बटर आते हैं, नॉट ब्रेड एंड मिल्क, ठीक है। तो ब्रेड और बटर एक पेयर बन जाते हैं एक दूसरे के साथ, इनका क्लोजली कनेक्टेड हो जाते हैं ये वर्ड्स, तो इनको कोलोकेशन कहा जाता है। आगे जनाब टेक्स्ट क्या है? Text is printed और रिटन मटेरियल है, usually longer than a sentence. और डिस्कोर्स क्या है? Discourse is the spoken equivalent of text which may be used interchangeably, ठीक है। आगे जनाब डिस्कोर्स के बारे में है कि लोकल डिस्कोर्स स्ट्रक्चर होता है जो माइक्रो स्ट्रक्चर होता है, और ग्लोबल डिस्कोर्स स्ट्रक्चर है जो मैक्रो होता है, ठीक है। Relationship between individual sentences in the discourse, मतलब जो सेंटेंसेस का इंडिविजुअल सेंटेंसेस का आपस में रिलेशन क्या होता है, और फिर उसके बाद knowledge of the discourse and the world knowledge, ये इन दोनों की एक शॉर्ट क्वेश्चन आया हुआ था, डिफरेंस बिटवीन लोकल डिस्कोर्स और ग्लोबल डिस्कोर्स का। आगे जनाब आपके लिए है brief outline of language development, important one, कि बच्चा जब पैदा होता है तो वो जस्ट क्राइंग करता है, ठीक है। सिक्स वीक्स का होता है तो स्टार्ट कोइंग करता है, मतलब खू खू की साउंड्स क्रिएट करना स्टार्ट करता है। जब सिक्सटीन वीक्स का होता है तो वो फिर हंसना स्टार्ट कर देता है। जब वो सिक्सटीन वीक से सिक्स मंथ तक जाता है तो वो क्या करता है, डिफरेंट किस्म की साउंड्स, उसकी जो वॉल साउंड्स या कंसोनेंट साउंड, कॉन्सोनेंट्स नहीं वॉल साउंड्स वो निकालता है अपने, ठीक है। लेटा होगा बच्चा जब खेलते हैं तो उसके बाद बेबलिंग स्टार्ट करता है, ठीक है, कॉन्सोनेंट साउंड्स उसके आना स्टार्ट हो जाते हैं। फिर टेन और अलेवन मंथ का जब होता है तो फिर वो मामा बाबा कहना स्टार्ट कर देता है। एटीन मंथ का होता है तो फिर क्या होता है कि explosion vocabulary size in around time two word sentences, फिर वो दो वर्ड्स बोलना शुरू कर देता है, मामा पानी, ठीक है, इस तरह के वर्ड स्टार्ट कर देता है। टू इयर्स और सिक्स मंथ का होता है तो फिर क्या है, कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस बोलना शुरू कर देता है, तो हमें उसकी बात समझ आ जाती है कि वो क्या कहना चाह रहा है। सेकंड लैंग्वेज एक्विजिशन की बात करेंगे तो second languages are any languages other than the learner native language और मदर टंग, ठीक है। जब आप अपनी मदर टंग के अलावा कोई भी लैंग्वेज की जब हम बात करेंगे, जो हम उसको यूज़ करेंगे बोलेंगे, तो उसको सेकंड लैंग्वेज कहा जाता है। सेकंड लैंग्वेज एक्विजिशन स्कोप क्या है जिसका जनाब हम इसके थ्री किस्म थ्री टाइप्स ऑफ स्कोप्स हैं। इनफॉर्मल की हम जब बात करेंगे तो हम क्या करेंगे, नेचुरलिस्टिक कॉन्टेक्स्ट में, मतलब हम बोलने के लिए। फॉर्मल लर्निंग जब हम करेंगे तो फिर क्या होगा, हमें क्लासरूम्स में जाना पड़ेगा। फिर language second language learning that involves a mixture of these settings, मतलब ये हमारी सेकंड लैंग्वेज एक्विजिशन के तीन स्कोप्स हैं। तो आगे इसके बारे में है जनाब, it has always been assumed that a second language learning situations learners rely extensively on their native language. मतलब जो हमने पहले लैंग्वेज, फॉर एग्जांपल अगर हम इंग्लिश सीख रहे हैं तो मोस्टली हम Urdu से ही इंग्लिश को ट्रांसलेशन कर रहे होते हैं। पहले हम Urdu लेके आते हैं, फिर Urdu के मुताबिक हम इंग्लिश को कर रहे होते हैं। आगे जनाब ये थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है। The prior knowledge of first language is responsible for the transfer from language one to language two during second language translation. Kinds of transfer है, एक पॉजिटिव ट्रांसफ़र है और एक नेगेटिव ट्रांसफ़र है। बिहेवियरिज्म थोड़ी, मैं थोड़ा काइंडली वीडियो को तेज़ कर रहा हूँ ताकि वीडियो ज़्यादा लेंथी हो रही है, आप लोग बोर ना हो जाए। बिहेवियरिज्म की बात करें तो language learning is seen as a formation of habits, मतलब हमारी थोड़ी हैबिट्स की वजह से हम लैंग्वेज सीखते हैं, जो कि बार बार आप आगे जाएंगे तो आपको बिहेवियरिस्ट व्यू भी मिलेगा कि हम लैंग्वेज को किस तरह से अडॉप्ट करते हैं। तो ये एक कंट्रास्टिव एनालिसिस है। इसमें क्या कहा गया है कि जनाब आप जो हमारी हैबिट्स बनती हैं कैसे बनती हैं कि पहले हमें स्टिमुलस मिलता है, हमें किसी चीज़ के काम करने के लिए कोई एक इंडिकेशन मिलती है, हम वो काम करते हैं, ठीक है, रिस्पॉन्स आता है। उसके बाद फिर रीइंफोर्समेंट आती है कि आइदर हम हमने वो जो काम किया वो एक अच्छा था या बुरा काम था। तो फिर हमें पता चलता है कि इस काम को हमने अगर अगर तो वो अच्छा होगा, हमें अच्छा रिवार्ड मिलेगा, तो फिर हम उसको अपनी एक अच्छी आदत बना लेंगे। अगर हमें पनिश मिलेगा तो फिर हम उस चीज़ को छोड़ देंगे। इस तरह से हमारी हैबिट फॉर्मेशन होती है। एरर एनालिसिस इंपॉर्टेंट वन कि एरर एनालिसिस क्या होता है, कि हम कैसे एरर एनालिसिस करते हैं। ये जो फ्यू स्टेप्स हैं इंपॉर्टेंट है कि कलेक्शन ऑफ सैम्पल्स होता है, आइडेंटिफिकेशन, सबसे पहले हम सैम्पल कलेक्ट करते हैं, फिर एरर्स को आइडेंटिफाई करते हैं, फिर उनकी जो डिस्क्रिप्शन ऑफ एरर्स है उनको डिस्क्राइब करते हैं कि क्यों है, फिर उनको एक्सप्लेन करते हैं कि पहले हम उनके डिस्क्रिप्शन करते हैं कि किस लेवल की है ये गलती, फिर क्यों हुई वो गलती, ये सारी चीज़ें हम इसमें करते हैं एरर एनालिसिस में। इंटर लैंग्वेज क्या होता है जनाब? इंटर लैंग्वेज जब आप एक लैंग्वेज से दूसरी लैंग्वेज की तरफ जा रहे होते हैं तो दरमियान में एक ऐसा आता है कि ना तो आप कम्प्लीटली फर्स्ट लैंग्वेज बोल रहे होते हैं, ना आप सेकंड लैंग्वेज बोल रहे होते हैं। तो वो जो दरमियानी एक जो ट्रांजिट स्टेट होती है उसको इंटर लैंग्वेज टर्म कहा जाता है, ठीक है। आगे जनाब मॉनिटर मॉडल है, तो मॉनिटर मॉडल बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके फाइव हाइपोथेसिस हैं, एक्विजिशन लर्निंग हाइपोथेसिस है, मॉनिटर हाइपोथेसिस है, नेचुरल ऑर्डर हाइपोथेसिस है। तो इनकी डिटेल कुछ कुछ आगे आई हुई है। तो यूनिवर्सल ग्रामर है, यूनिवर्सल ग्रामर चॉम्स्की ने एक दिया था कि जनाब universal principles form part of the mental representation of language. Universal grammar के बारे में उसने कहा था कि ये मेंटल ग्रामर है, हर बंदे के अंदर होती है जो बाय बर्थ होती है। चॉम्स्की ने ये व्यू दिया था, ये चॉम्स्की ने दिया था, ये ज़रूर याद रखिएगा यूनिवर्सल ग्रामर का, ठीक है जी। उसके बाद ये थोड़ा सा की कॉन्सेप्ट्स काइंडली पढ़ लीजिएगा, ये थोड़े से शायद मैंने हाईलाइट करना भूल गया, तो ये ज़रूर देख लीजिएगा इसके आगे। फिर इसके जनाब ये कुछ आए हुए थे एमसीक्यूज़ में, तो ये भी देख लीजिएगा। Halliday's language learning needs to seen as mastery of linguistic functions, ठीक है। हैलिडेज़ के पॉइंट आए हुए थे कि हैलिडेज़ ने क्या कहा लैंग्वेज लर्निंग के बारे में, तो ये मतलब क्वेश्चन एक आया हुआ था तो मैंने हाईलाइट कर दिया आप लोगों के लिए कि चलें आप लोगों के लिए अच्छा हो जाएगा। सेकंड लैंग्वेज एक्विजिशन के बारे में जनाब है थोड़ा सा वही जो हमने पहले दिया का input hypothesis claims that exposure to comprehensible input is both necessary and sufficient for second language learning to take place. मतलब अगर आपने लैंग्वेज सीखनी है तो आपको एक कम्प्रीहेंसिबल समझ आने वाली इनपुट मिलेगी तो ही आपको सेकंड लैंग्वेज समझ आएगी। ठीक है जी, तो इसको थोड़ा सा देख लीजिएगा। आगे आ जाता है जनाब, there are many reasons for an apparent lack of success, many of which are not related to language or psycholinguistics factors. मतलब कुछ ऐसे भी मतलब जो लैंग्वेज अगर आपको सक्सेस इतनी नहीं मिली लैंग्वेज तो उसमें काफ़ी ज़्यादा रीजंस हो सकती हैं। कॉम्पिटेंसी एक इफ़ेक्ट हो सकता है, हर बंदा तो कॉम्पिटेंट नहीं होता कि लैंग्वेज को फ़ौरन से सीख जाए, तो फिर अफेक्ट होते हैं। Affect refers to feeling or emotion that individuals have about something. कुछ लोगों को फीलिंग्स अच्छी नहीं आती लैंग्वेज लर्निंग के लिए, कुछ के इमोशंस के मामला होता है। लैंग्वेज एंग्जाइटी, लैंग्वेज एंग्जाइटी बहुत इंपॉर्टेंट वन है, ये बहुत दफ़ा आया है लैंग्वेज एंग्जाइटी। तो लैंग्वेज एंग्जाइटी क्या होता है कि आप किसी चीज़ के बारे में अगर आपकी लैंग्वेज एंग्जाइटी हाई होगी तो आपकी लैंग्वेज लर्निंग स्लो होगी, कम होगी। लैंग्वेज एंग्जाइटी कम होगी तो लैंग्वेज लर्निंग हाई होगी। ठीक है, और सोशल डिस्टेंसिंग है, अकल्चरेशन मॉडल, ये इसके बारे में आया था कि learners acculturate they will learn. Acculturation initiate, acculturation है क्या कि आप उस सोसाइटी के अंदर जाएं, उन लोगों के उस कम्युनिटी को अडॉप्ट करें, उस कल्चर में जाएं। तो एज डिफरेंसेस होती हैं, एप्टीट्यूड आपकी लैंग्वेज, ये सारी हेडिंग्स आप जहन में रखिएगा कि क्या क्या है। उसके बाद जनाब लेक्सिकॉन क्या होता है। Lexicon may be the most important language component for learners. ठीक है, लेक्सिकॉन का मतलब यही है कि जो आपके जहन में जो अल्फाज, जो वोकेबलरी है, उसी के बारे में बात की जा रही है। और उसके बाद जनाब परसीव्ड इनपुट क्या होती है। The first stage of input utilization is called a perceived input. ठीक है, कंप्रीहेंडेड इनपुट क्या होती है। Comprehended input is controlled by the person providing input, whereas comprehended input is learner controlled. ठीक है जी, इनटेक क्या होता है, it is a process of assimilating linguistics materials होते हैं। और फिर आपका जनाब ये आ जाता है कि fifteen century King Henry proclaimed English as official language. ठीक है, टेसल से क्या बनता है, teaching of English as second language. और अप्रोच क्या है, theories about the nature of a language. ठीक है जी, उसके बाद आ जाता है technique, it is the implementation in nature. ठीक है, और मेथड क्या है, the practical realization of an approach. G T M grammar translation method क्या है, ये क्लासिकल मेथड है। ठीक है, और ये सारे मेथड्स इंपॉर्टेंट हैं, इनमें कुछ ना कुछ आ ही जाता है।
आगे जनाब इसकी क्रिटिसिज्म जीटीएम क्यों मतलब फेल क्यों हो गया? क्योंकि इसमें एक्यूरेसी इम्प्रूव होगी, फ्लुएंसी नहीं बन सकती। और फिर does not cater for the communicative aspects of language, और इसमें कम्युनिकेशन जो लैंग्वेज के एक एस्पेक्ट्स है उसको इग्नोर किया जाता है काफ़ी हद तक। ऑडियो लिंगुअल मेथड है जनाब, कब इंट्रोड्यूस करवाया गया? नाइनटीन फिफ्टीज़ में, और ये जीटीएम मेथड जो ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड है उससे कंट्रेरी है, ठीक है। और जनाब उसके बाद आ जाता है इसमें ये रोल्स इंपॉर्टेंट हैं सारे मेथड्स में, को कौन क्या रोल अदा करता है। तो बाकी इसमें से GTM reaction to GTM was considered to be inadequate and ineffective in developing communicative ability in learners, ठीक है। Direct method was first used in France and Germany, ठीक है। कब फर्स्ट किसने यूज़ किया? आगे जनाब आ जाते हैं aims of CLT, communication language teaching, इसके क्या मकासद क्या थे, इनको याद के लिए। Principles of CLT important one है। और फिर आ जाता है जनाब आपका it makes the use of task as the core units of planning and instructional language teaching, there is focus on classroom procedures. Concepts of task हैं कि टास्क एक्चुअली होता क्या है, it is an activity और goal that is carried out using language. ये task based language teaching important one, TBLT syllabus इसका बहुत दफ़ा ये रिवाइज वो बार बार रिपीट हुआ है क्वेश्चन। रियल वर्ल्ड टास्क होते हैं, पेडागॉजिकल टास्क मतलब बच्चों के जो टास्क होते हैं। टाइप्स ऑफ टास्क कौन से हैं? लिसनिंग, ऑर्डरिंग, सॉर्टिंग, कंपेयरिंग, ठीक है, jigsaw task, information, decision making, one way, two way, ये सारे इसके डिफरेंट टाइप्स ऑफ टास्क हैं। इसमें रोल ऑफ टीचर क्या होता है, लर्नर का रोल क्या होता है, इसमें प्रोसीजर्स क्या होते हैं, तो ये एक इंपॉर्टेंट वन है, इसको भी जहन में रखिएगा। बायलिंगुअल मेथड बहुत इंपॉर्टेंट वन, ठीक है। और हाउ डज इट डिफर्स, ये एक क्वेश्चन आया हुआ था कि मैं जो बीएम है, बाइलिंगुअल मेथड है, ये जीटीएम ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड से कैसे डिफरेंट है। Only the teacher uses first language in BM to explain meaning. The pupils are uh, given a lot of practice in the drill of sentence pattern that is not provided in GTM. ठीक है, तो that I think that was all about uh, language English code 503। तो आई होप सो कि आप लोगों को अच्छी लगी होगी वीडियो, थोड़ी लेंथी है लेकिन उम्मीद करते हैं कि आपके चैप्टर टेन तो इनमें से इंशाल्लाह बहुत अच्छे मार्क्स आ जाएंगे। तो इंशाल्लाह बहुत जल्द आपके रिमेनिंग जो आपका सिलेबस है उसके बारे में भी ऐसी एक वीडियो बनाएंगे। तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने कमेंट्स ज़रूर दीजिएगा। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।